Hey guys, this is Monika Singh and welcome back to our channel. आज आपके लिए है मैथ्स का micro lesson plan English language में। फिजिकल साइंस का आपको प्रोवाइड करा दिया गया है और बायोलॉजी का लगभग शाम तक मिल जाएगा, ठीक है, जो कि आपको चाहिए था। तो अभी फ़िलहाल मैथ्स का है तो वो देख लेते हैं। आप जानते हैं माइक्रो टीचिंग लेसन प्लान आपकी स्किल्स को एनहेंस करने के लिए, उसको परफेक्ट बनाने के लिए करवाए जाते हैं, क्योंकि मेन लेसन प्लान में सभी स्किल्स उसमें प्रेजेंट होती हैं, लेकिन माइक्रो जो लेसन प्लान है इसमें आपकी सभी स्किल्स को अलग-अलग करके उसको और अच्छा बनाया जाता है, ठीक है, इसलिए इसको यूज़ करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम सेवन स्किल्स की बात करेंगे, ठीक। सबसे पहले इंट्रोडक्शन स्किल, ठीक, आप जानते हैं सबसे पहले यहाँ पर हम इसकी इंट्रो दे देते हैं, मतलब स्किल के बारे में कि कौन सी डेट है, किस क्लास के लिए बना रहे हैं, सब्जेक्ट, ड्यूरेशन क्या होने वाला, टॉपिक क्या है। टॉपिक पाइथागोरस थ्योरम है, जिसमें ये आपके इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस की तरह ही होते हैं, इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन से ही लिए जाते हैं, ठीक है, मतलब बच्चे की प्रीवियस नॉलेज पर बेस्ड होते हैं। तो हमने ये पांच क्वेश्चन कर लिए, इसके हमें आंसर मिल गए, ठीक है। कंपोनेंट्स ये आपको पता चल गए, प्रीवियस नॉलेज से रिलेटेड है, पैटर्न में है क्वेश्चंस, मोटिवेशन और इंटरेस्ट बढ़ाते हैं, इंट्रोडक्शन आपका रिलेटेड है किससे, टॉपिक से, ठीक है। इसके बाद में आप जानते हैं इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन के बाद में स्टेटमेंट ऑफ एम लिखते हैं, तो आपने बता दिया पाइथागोरस थ्योरम के बारे में पढ़ाने वाले हैं, सिंपल। इसके बाद में क्वेश्चनिंग स्किल आती है, ये आपके डेवलपमेंट्री क्वेश्चन है एक तरीके से, ठीक है। तो क्या कर रहे हैं, आपने बताया कि प्यूपिल टीचर एक ट्रायंगल को, राइट एंगल ट्रायंगल दिखा, दिख, को दिखाते हुए क्वेश्चन करते हैं। चार्ट या मॉडल हो सकता है राइट एंगल ट्रायंगल का, ऊपर जगह नहीं थी, मतलब आप ऊपर ही शो करना है आपको ये, लेकिन हमने आपको ये नीचे दिखा दिया है, ठीक है। आपने एक पिक्चर शो करी, उसको दिखाते हुए बच्चे से आप क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक। तो आपने ये फोर क्वेश्चंस किए हैं और बच्चे ने इसके आंसर दिए हैं, ओके। और यहाँ आपको कंपोनेंट्स पता ही हैं ये, ठीक है। इसके बाद में एक्सप्लेनिंग स्किल है, तो यहाँ पर भी पिक्चर यूज़ कर रहे हैं। आपको ये भी कहाँ यूज़ करनी है, ये आपको इसी कॉलम में यूज़ करनी है। जगह ना होने की वजह से, मतलब क्योंकि लिखने में दिक्कत होती है, यहाँ पूरा ही क्योंकि फिल हो गया है इसलिए यहाँ पेस्ट कर दिया है, ठीक है। तो देखेंगे, आप जानते हैं एक्सप्लेनिंग स्किल है तो एक्सप्लेनेशन चल रही होगी, तो पीपल टीचर स्टेटमेंट आएगा जहाँ पे आप एक्सप्लेन एक्सप्लेन कर रहे हैं इसके बारे में, ठीक है। फिर नोट में आपने बताया कि आपने पोजीशन चेंज की ट्रायंगल की, उसके बाद में फिर से बच्चों को समझाया, पाइथागोरस थ्योरम का फॉर्मूला दिया है, उसी बेसिस पे बच्चों ने ध्यान से सुना है, समझा है और जो कुछ लिखने के लिए फॉर्मूला था वो नोटबुक में नोट कर लिया, ठीक है। कंपोनेंट्स आपके ये हो गए, एक सेकेंड, कंपोनेंट्स आपके ये हो ही गए, ठीक है। इसके बाद में आगे स्टिमुलस वेरिएशन स्किल, जो कि आपके हाव भाव, आवाज़ पर या इन सब चीज़ों पर फोकस करती है, ठीक है। तो यहाँ क्या किया आपने, एक चार्ट दिखाया बच्चे को, चार्ट ये वाला होगा, ठीक है, रेक्टेंगुलर गार्डन आप शो कर रहे हैं, तो ये आप ये भी ऊपर ही शो कीजिएगा, ओके। तो बच्चे से आपने क्वेश्चन किया उसको दिखाते हुए, बच्चे यहाँ आंसर कर रहे हैं और साथ में आपके कंपोनेंट्स तो हैं ही, ठीक है, पढ़ लेंगे, समझ में आ जाएगा आसानी से। और लास्ट में नीचे थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन दे दी, ओके। इसके बाद में रेनफोर्समेंट स्किल है, जो कि बच्चे से आप क्वेश्चंस करेंगे, बच्चे आंसर करेंगे और आप उनको negative, positive, verbal, non verbal reinforcement use करेंगे, ठीक है। आप देख रहे हैं ब्लू ब्लू से लिखा हुआ है, क्वेश्चन के बाद में बच्चे ने आंसर दिया तो आपने बोला करेक्ट, सेकंड बोला तो वेरी गुड आपने बताया, फिर थर्ड पे वेरी नाइस बोला है, फोर्थ बच्चे ने आंसर सही नहीं दिया तो आपने बोल दिया बोल दिया कि नहीं ये आंसर ठीक नहीं है, और आपने फिर दूसरे बच्चे से कहा बताने के लिए तो उन्होंने वो आंसर बता दिया, ठीक है। और यहाँ पर ये कंपोनेंट्स आपको पता ही है, ठीक है, ये कंपोनेंट्स ये वाले, ओके। इसके बाद में आपका इलस्ट्रेशन स्किल है, जहाँ पे आप इलस्ट्रेट कर रहे हैं, एग्जाम्पल्स के थ्रू यहाँ समझाना होता है, क्वेश्चंस भी कर लिया करते हैं इसके अंदर, ठीक है, और एक एक्सप्लेनेशन भी दे दिया करते हैं। तो यहाँ हमारी एक्सप्लेनेशन है जिसमें आपने ट्राइंगल्स के टाइप्स के बारे में आप समझा रहे हैं, राइट एंगल ट्राइंगल, एक्यूट और ऑब्ट्यूस, ठीक है। बच्चे की एक्टिविटी है कि वो नोट कर रहे हैं डेफिनेशन को, ध्यान से सुन रहे हैं, और यहाँ आपके ये कंपोनेंट्स हैं। इसके बाद में ब्लैक बोर्ड स्किल है, तो okay, black board skill simple सी वही आपने कुछ सिंपल से क्वेश्चन किए हैं जो इंट्रोडक्शन क्वेश्चन के कुछ वैसे ही हैं ये, है ना। आपने एक्सप्लेन कर दिया कि, कि आ, कितने टाइप्स के ट्रायंगल होते हैं अलग अलग तरीके से, और बच्चे के आंसर यहाँ आपको नज़र ही आ रहे हैं, ये कंपोनेंट्स यूज़ आपने बता दिए, और यहाँ जो ब्लैक बोर्ड वर्क है वो आपको शो करना होता है, तो आपने शो कर दिया टाइप्स ऑफ ट्रायंगल आपने दिखाते हुए, ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा, ठीक। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ है, <clears throat> आपको ही, आप में से ही एक लर्नर को, और हो सकता है कि और भी बच्चे हैं उनका ऐसा ही फॉर्मेट हो आपके Micro Lesson Plan का, ठीक है। इसमें बस एक दो चीज़ें चेंज हैं, एक तो क्या कि कौन कंटेंट दिया हुआ है, पाठ्य वस्तु लिखनी है यहाँ पर, उसके बाद कंपोनेंट नंबर बताना है कौन सा यूज़ किया है आपने, ठीक है। तो बड़ा ही सिंपल सा है, यहाँ बना के एक फॉर्मेट इसका मैंने बताया है, तो आपको वैसे ही कर लेना है, बहुत आसान है, कुछ नहीं है, एक बार समझ जाएंगे तो कर लेंगे, क्योंकि ये वाले जो पोर्शन है, ठीक है, ये तो मैंने आपको प्रोवाइड करा ही दिए, कंपोनेंट नंबर है वो यहाँ ये मेंशन होता है, यही वाले आपको नंबर डालने हैं, कैसे डालने हैं अभी नीचे एक और पेज है उसमें नज़र आ जाएगा, और कंटेंट है जो भी आप क्वेश्चंस जिससे रिलेटेड कर रहे हैं वही आपका कंटेंट हो जाना है, ठीक, देखेंगे।
जैसे ये वही सेम क्वेश्चन है जो अपने पहले पहले पेज पर देखे इंट्रोडक्शन स्किल में, ठीक है। ये आपने सेम ही रखे हैं, पीपल टीचर एक्टिविटी सेम है, स्टूडेंट्स एक्टिविटी सेम है। देखिए कंपोनेंट नंबर क्या आ जाएंगे, वही जो वहाँ लिखे हुए हैं वही आपने बता दिया। आपने कौन कौन से कंपोनेंट यूज़ किए हैं, number one A, one B, number one C और वन डी यूज़ किया है। कंटेंट में क्या आ जाएगा कि आप बच्चे को प्रीवियस नॉलेज है ट्राइंगल के बारे में, यही तो कंटेंट है, उसी से रिलेटेड रिलेटेड हम क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। टाइप्स ऑफ ट्राइंगल के बारे में उन्हें पता है और राइट एंगल ट्राइंगल के बारे में पता है, तो ये आपका कंटेंट हो गया, ठीक है। इसके अलावा आगे जैसे आ, बता देती हूँ आपको एक बारी, सुन लेंगे ध्यान से। इंट्रोडक्शन तो बता ही दिया, ठीक है। इसके बाद में जैसे ये क्वेश्चनिंग स्किल है, तो यहाँ पे आप किसके बारे में बता रहे हो, राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में बता रहे हो, तो कंटेंट आपका यही हो जाएगा, राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है, और कुछ भी नहीं, सिर्फ एक एक दो दो पॉइंट जो भी आप बता रहे हो वही। अब यहाँ एक्सप्लेनिंग स्किल में आप किसके बारे में बता रहे हो, राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में ही तो बता रहे हो, पाइथागोरस थ्योरम के बारे में बता रहे हो, तो यही आपके कंटेंट हो जाएंगे, बस उसकी बस उसकी हेडिंग ही लिखनी है आपको, ठीक है। उसका फॉर्मूला हो जाएगा, लिख दोगे। स्टिमुलस वेरिएशन स्किल में आपने क्या बताया, रेक्टेंगुलर गार्डन का आप क्या बता रहे हो, एरिया बता रहे हो, तो यही आपका कंटेंट है, ठीक है, ओके। और रेक्टेंगुलर रेक्टेंगल का एरिया बच्चे को आता है, है ना, उसी से रिलेटेड आपने यहाँ क्वेश्चन किया है, तो वो आप बता देंगे, ये आपका कंटेंट हो गया। रिइंफोर्समेंट में आपने <clears throat> किसके बारे में, टाइप्स के बारे में बताना है ट्रायंगल के, तो ये आपका यहाँ कंटेंट हो जाता है। और यहाँ इलस्ट्रेशन में यहाँ आपने एंगल के बेसिस पे बताया ट्रायंगल, तो ये आपका कंटेंट हो गया, ठीक है। बस यही एक एक दो दो पॉइंट आपको लिखने हैं, ओके। आई होप समझ में आ गया होगा। <clears throat> नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, थैंक्स फॉर वॉचिंग।